हमारे दुनिया में कई ऐसी चीज़े हैं जो हमारी आखों के सामने तो होती हैं लेकिन उन पर यकीन करना हमारे लिए बेहत मुश्किल हो जाता है कई बार हम ऐसी लोगों से रूबरू होते हैं जिनके अजीबो गरीब और हैरत अंगीज आदत हमें चोकने पर मजबूर कर देती हैं दिमाग को चकराने वाला ऐसा ही एक अजीबो गरीब वाक्या MP से सामनी आया है अगर हम आपसे ये कहें कि MP में रहने वाले दयाराम काच खाते हैं तो आप यकीन नहीं करेंगे आप सोचेंगे कि हम मजब कर रहे हैं भला जिस काच की जरा सक चुप जाने से जान निकलने लगती है उसे भला कोई शक्स खा कैसे सकता है लेकिन यकीन मानिए ये सच है MP के रहने वाले दयाराम पिछले कई सालों से काच खा रहे हैं और हैरत की बाद तो ये है कितने सालों से काच खाने की बावजूद वो बिलकुल ठीक है दयराम का कहना है कि ये मेरे लिए एकलत की तरह है लेकिन मैं दूसरों को ऐसा करने का सुझाप नहीं दूँगा ये स्वास्त के लिए खतरनाख है दयराम का ये शौक अजीबो गरीब और खतरनाख तो जरूर है लेकिन उनके शौक ने उन्हीं लोगों के बीच मश्वूर कर दिया है लोगों को उनका कारनामा किसी अजूबे से कम नहीं लगता बहराल जो भी हो कारनामा या जूबा लेकिन हम भी आपसे यही गुजारिश करेंगे कि इसे आजमाने की कोशिश ना करें विरर पॉट और नाइटिव